दोस्तों, अक्सर जब किसी को डेंगू हो जाता है तो अक्सर डॉक्टर जो है वो ब्लड का टेस्ट कराते हैं और बताते हैं कि आपका जो है वो platelet count कम हो गया है। तो ये जो platelet count होता है ये क्या होता है, किस तरह से जो है वो इसे खतरनाक माना जाता है, आज इस video में आपको इसी के बारे में बताऊंगा। साथ में ये भी बताऊंगा कि आखिर ब्लड के अंदर ये जो platelets होते हैं ये कम क्यों होने लगते हैं और साथ में ही इसे बढ़ाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, किस तरह से इनको हम बढ़ा सकते हैं। और साथ में अगर ये platelet count कम हो जाता है बहुत ज़्यादा तो किस तरह से जो है पेशेंट को जान का खतरा हो सकता है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए, सबसे पहले जान लेते हैं कि platelet जो है वो होती क्या है। देखिए, platelets को हम थ्रोम्बोसाइट्स भी बोलते हैं। ये ब्लड में पाई जाने वाली छोटे कलरलेस यानी कि रंग नहीं होता है, रंगहीन टुकड़े होते हैं जो कि ब्लड का क्लॉट बनाने में यानी खून के थक्के बनाने में हेल्प करते हैं। और इस तरह से जो है वो जब हमें bleeding होती है, जब हमारे शरीर में किसी हिस्से में चोट लग जाती है तो उस जगह पर जो bleeding होती है उसको रोकने में यानी रक्त स्राव को रोकने में जो है वो platelets मदद करती हैं। और ये जो platelets होते हैं ये हमारी हड्डियों के अंदर जो Bone marrow होता है, जिसे हम अस्थि मज्जा बोलते हैं, वहां पर बनती हैं। अगर हम बात करें कि एक हेल्दी व्यक्ति है, उसके शरीर में, उसके ब्लड में जो है वो platelet count कितना होता है, तो ये जो है वो एक लाख पचास हजार से लेकर चार लाख पचास हजार तक जो है वो माइक्रो पर माइक्रोलीटर ब्लड में होता है। अगर साढ़े चार लाख से ऊपर ये हो जाता है तो इस स्थिति को हम थ्रोम्बोसाइटोसिस बोलते हैं। और अगर ये platelet count एक लाख पचास हजार से कम होने लगता है तो इस स्थिति को हम thrombocytopenia बोलते हैं। और अक्सर जो है वो डेंगू के पेशेंट में platelet count कम होने लगता है यानी कि thrombocytopenia देखने को मिलता है। अब देख जान लेते हैं कि आखिर डेंगू में ऐसा क्या चेंज हो जाता है कि किस वजह से जो है वो प्लेटलेट कम होने लगते हैं। तो देखिए, इसके जो है वो तीन मुख्य कारण हो सकते हैं। एक तो जो हड्डियों के अंदर जो Bone marrow होता है जहां पर कि platelets बनते हैं, वहां पर ये वायरस एंटर कर जाता है और कहीं ना कहीं Bone marrow की जो फंक्शनिंग होती है यानी जो Bone marrow काम करता है उसको ठीक से काम करने में जो है वो दिक्कत पैदा करता है ये वायरस, जिसके परिणाम स्वरूप होता क्या है कि जो platelets बन रही होती हैं उनके प्रोडक्शन में जो है वो कमी आ जाती है और इस वजह से ब्लड में जो है वो platelets कम होने लगती हैं। दूसरा जो कारण होता है वो ये होता है कि जो dengue virus से जो अफेक्टेड जो ब्लड सेल्स होती हैं वो कहीं ना कहीं platelets को platelets को नुकसान पहुंचाने लगती हैं और उन्हें नष्ट करने लगती हैं। तीसरा जो कारण होता है वो ये होता है कि जो platelets होती हैं उनके अगेंस्ट में एंटीबॉडीज बनने लगती हैं और ये एंटीबॉडीज जो हैं इन्हें हम एंटी प्लेटलेट एंटीबॉडीज बोलते हैं और ये प्लेटलेट जो है वो ब्लड में मौजूद platelets को जो है वो नष्ट करने लगती हैं और इस वजह से भी जो है platelets का काउंट जो है वो ब्लड में कम हो जाता है।
अब देख लेते हैं कि आखिर प्लेटलेट कम हो जाता है तो दिक्कत क्या होती है, हो गया तो क्या क्या परिणाम होगा इसका, क्या रिजल्ट होगा, किस वजह से जो है वो डॉक्टर इसे खतरनाक स्थिति बताते हैं, कम होने से जो है वो क्या क्या नुकसान हो सकते हैं देख लेते हैं। देखिए, जो डेंगू की जो गंभीर बीमारी होती है उसमें तीसरे चौथे दिन से जो है वो platelet count गिरना शुरू हो जाता है और कई बार बिना ट्रीटमेंट के भी जो है वो पेशेंट में जो है ऑटोमेटिकली आठवें से नब्बे दिन में इसमें सुधार होने लगता है। लेकिन कई पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनमें कि platelet count बहुत तेजी से कम होने लगता है, एक दिन में तीस तीस चालीस चालीस हजार तक platelets नीचे जाने लगते हैं। और चूंकि हम जानते हैं कि ये जो platelets होते हैं ये ब्लड क्लॉट बनाने में हेल्प करते हैं और इस तरह से जो है वो bleeding को रोकने में मदद करती हैं। चूंकि जो डेंगू होता है इसमें हमारे जो इंटेस्टाइन यानी आंतों की जो गति होती है, जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट होती है वो कम हो जाती है और इस वजह से भोजन धीरे धीरे आगे बढ़ता है और व्यक्ति को अक्सर कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की समस्या होती है। और ऐसा व्यक्ति जब टॉयलेट जाता है और, और, उस, और जब फ्रेश होने के लिए जब जोर लगाता है तो कई बार क्या होता है वहां से ब्लड चालू हो जाता है, यानी ब्लड आने लगता है और इतनी ज़्यादा हैवी bleeding हो जाती है कि, कि व्यक्ति को जो है एनीमिया हो जाता है और बार बार ऐसा होने से जान का खतरा भी जो है वो पैदा होने लगता है, ब्लड प्रेशर कम होने लगता है। कई बार क्या होता है व्यक्ति को उल्टी होती है तो उस उल्टी के साथ भी जो है वो खून आने लगता है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो खून का थक्का बनाने यानी कि bleeding रोकने के लिए जो platelets होती है वो ब्लड में कहीं ना कहीं कम रहती हैं। अब देख लेते हैं कि अगर प्लेटलेट कम हो जाता है तो इसे किस तरह से आप बढ़ा सकते हैं। देखिए, प्लेटलेट का कम होना कहीं ना कहीं एक गंभीर बीमारी का संकेत है कि आपका जो डेंगू है वो कहीं ना कहीं गंभीर है और ऐसी स्थिति में आपको जो है तुरंत हॉस्पिटल में एडमिट हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर कहीं आपको bleeding चालू हो जाती है यानी रक्तस्राव शुरू हो जाता है तो ऐसी स्थिति में आप जो है वो जो स्थिति है उसको संभाल सकें, इसके लिए आपको हॉस्पिटल में एडमिट हो जाना चाहिए। और साथ में डॉक्टर्स जो है वो कुछ दवाइयाँ देते हैं, इसके माध्यम से जो है वो platelet count को बढ़ाया जा सकता है। और जो जो दवाइयाँ होती हैं जो अक्सर डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं उनमें ओमेगा थ्री, विटामिन्स, आयरन और अन्य मिनरल्स जो होते हैं उनका इस्तेमाल करके जो है वो डॉक्टर्स प्लेटलेट बढ़ाने की कोशिश करते हैं। साथ में किस तरह से नेचुरल तरीके से जो है वो क्या क्या खाकर आप platelet count बढ़ा सक बना बढ़ा सकते हैं, इसके लिए भी सेपरेट video जो है वो अवेलेबल है मेरे चैनल पर। इसके लिए डेंगू की एक पूरी प्लेलिस्ट जो है वो चैनल पर आपको मिल जाएगी, वहां जाके आप देख सकते हैं कि डेंगू में कौन कौन सी एंटीबायोटिक्स जो है वो यूज में लेना चाहिए, कौन कौन सी नहीं लेना चाहिए, कौन कौन सी दवाएं हैं जो platelet count को तेजी से गिरा सकती हैं। तो इस सब इस सब की जानकारी के लिए आप जो है वो प्ले प्ले लिस्ट पर मौजूद अलग अलग वीडियोस देख सकते हैं। तो उस video में मैंने जो बताया है कि किन किन नेचुरल तरीकों से क्या क्या जो है वो घर में मौजूद जो नेचुरल चीज़ें होती हैं उनको खाकर आप जो है वो किस तरह से प्लेटलेट बढ़ा सकते हैं। साथ में डेंगू के जो पेशेंट्स होते हैं उनको एक बात का और ख्याल रखना चाहिए कि किसी भी हालत में जो है वो बॉडी में डिहाइड्रेशन नहीं होना चाहिए, यानी शरीर में पानी की कमी नहीं होना चाहिए। इसलिए जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की सलाह दी जाती है। ओ आर एस का घोल बनाकर पी सकते हैं, फलों का जूस पी सकते हैं, नारियल पानी पी सकते हैं। तो ये सब तरीकों से जो है वो कहीं ना कहीं डेंगू को कंट्रोल में किया जा सकता है। तो उम्मीद है video आपको पसंद आया होगा। Video को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।